इस सेक्टर ने कभी 18 है तो कभी 22 साल छोटी एक ट्रेस के साथ किया था रोमान्स रिशी कपूर 65 साल 4 सितंबर के हो गए हैं बलेवुड में रिशी कपूर एक ऐसे स्टार है जुन्होंने अपने से कम उमर की एक ट्रेस से इसके साथ सबसे ज्यादा बार स्क्रीन शेयर की जो उनसे उमर में बहुत छोटी थी 18 साल की दिव्या से किया था रोमान्स और मिला मा तोड़कर और रिशी कपूर ने 1993 में आई फिल्म श्रीमान आशिक में काम किया था उस वक्त रिशी की उमर 41 साल और उर्मिरा 19 साल की थी दोनों में 22 साल का अंतर था 1988 में आई फिल्म विजह में रिशी ने सोनम के साथ काम किया था ये सोनम की देब्यू मूवी थी उस वक्त रिशी 36 साल के थे और सोनम मात्र 16 साल की थी दोनों के बीच तकरीबन 20 साल का अंतर था 1980 में आई फिल्म जमाने को दिखाना है में रिशी कबूर और पदमिनी कोलहापुरे लीड रोल में थे उस वक्त रिशी की उम्रह 29 साल और पदमिनी मातर 16 साल की थी दोनों के बीच करीब 13 साल का अंतर था दोस्ती दुश्मनी में रिशी कबूर के साथ किमी काटकर ने स्क्रीन शेर की थी ये फिल्म 1986 में आई थी उस वक्त रिशी 34 साल के थे और किमी की उम्रह 29 साल थी दोनों के बीच करीब 13 साल का अंतर था 1990 में आई फिल्म अमीरी गरीबी में रिशी कपूर और नीलम ने स्क्रीन शेयर की थी उस वक्त रिशी 38 साल के और नीलम 22 साल की थी दोनों में 16 साल का अंतर था 1986 में आई फिल्म नसीब अपना अपना में रिशी के साथ फरह लीड रोल में थी उस वक्त रिशी की उम्र 34 साल और भरह 18 साल की थी दोनों के बीच तक्रीबन 16 साल का अंतर था 1993 में आई फिल्म अनमोल में मनीशा को एराला के साथ रिशी का पूर ने रोमांस किया था उस वक्त रिशी 41 साल के थे और मनीशा 23 साल की थी दोनों के बीच 18 साल की अंतर था 1995 में फिल्म हम दोनों आई थी इस फिल्म में रिशी के साथ पूजा भट लीड रोल में थी उस वक्त रिशी की उम्र 43 साल और पूजा की उम्र 3 साल थी दोनों के बीच 20 साल का अगेब था 1990 में आई फिल्म हिना में रिशी कपूर के साथ अश्विनी भावे की जोड़ी थी उस वक्त रिशी 49 साल के थे और अश्विनी 19 साल की थी दोनों में करीब 20 साल का अंतर था